चेटीब सार, आज तोरेंट ओफिस में आपने पतरकार परिटत का आउजन्सिया है, कि आपको रमामला है, इसके आपने आजन्सिया है? नमश्कार, इस्लामुदीन जी, काफि दिनों से काफि सारे विशेर के लिए, आप लोगों में से काफि लोगों नेमिल को फोन किये, दिस्केशन किया तो उसी बहाने से मिलाकाद करके जो कुछ विशय है, उसकी चर्चा हो सके इसलिए आजका यह अपको गुला के दिस्केश देखी वो वीडियो एक वाइरल हो रहा है, वीडियो में किसी गूरूप ने ऐसा बोला है कि टॉरंट का ये आडियो क्लिप है, टॉरंट का कोई employee या टॉरंट का कोई member किसी के vigilance case के लिए उसको फोन कर रहा है, जबकि ये गलत बात है, वो वीडियो हमने भी सुना उसका investigation कि ये बगार किसी group ने बहुत ही blatantly बोल दिया है कि वो टॉरंट पावर के employee ने call किया है, और टॉरंट पावर का employee किसी को वसूली के लिए, विजिलन्स के लिए प्रिशराइज कर रहा है, उसका हमने investigation किया, उसका check किया, तो वो phone number जो हमारे पास आया था, वो phone number हमारे records में कह registered नहीं है, हमारे किसी employee का phone number नहीं है, दूसरा वो आप phone number अगर true caller पे देखेंगे या records में देखेंगे तो सुमित पार्टल करके कुछ दिखाता है, तो ऐसा सुमित पार्टल करके हमारे employees में भी कोई नहीं है, और हमारे लोग इस तरीके से बात नहीं करते हैं, आप उसको स तो ये बंदा जो call कर रहा था पता नहीं कौन था, बट टॉरेंट पावर ने उससे related police में complaint कर दी है, टॉरेंट पावर ने वो group के against भी complaint की है, जिनोंने टॉरेंट को वीडियो को लेके बददाम किया हुआ है, कि ये टॉरेंट का कोई employee लोगों को pressurize कर रहा है, तो मेरी ये ही request है कि आप कुछ भी टॉरेंट के नाम पर बोलने के पहले, थोड़ा सा facts तो verify कर ले, थोड़ा सच क्या है, जान ले, थोड़ा सा homework कर ले, उसके बाद में, आप अगर कुछ है, तो टॉरेंट पावर में आके बाद बिल्कुल कर सकते हैं. अगर काम करवादा था ले जाकर वहाँ ऑफिस देखिए, हमने हमारे तरीके से उसको पूरा चेक किया, investigation किया, हमारे इसमें से वो कोई employee नहीं पाया गया है, अभी वो किसी ने जान भूश के बनाया हुआ क्लिप लग राए, टॉरेंट को बदनाम करने के लिए, क्योंकि क ऐसा है, हमारे यहां पर officers किसी भी मामले में खुट directly बात करते हैं, आप counter पे जाएंगे, तो counter वाला आपको समझाएगा, क्या उसमें आपका payment है, क्या आपका billing है, सारी details आपको बताए जाते हैं, और हमारे officers directly ही customers के साथ बातचीत करते हैं, किसी के through नहीं करते हैं, तो आप के through मैं in fact लोगों से appeal करूँगा, कि आप किसी भी third party पे, या किसी भी आदमी को, या किसी भी agent को जो ऐसा बोलेगी, हम torrent power की तरफ से हैं, बिल्कुल यकीन ना करें, आपका कोई भी billing problem है, आपका application related problem है, आपका direct power usage का कोई problem है, आप नया connection लेना चाहते हैं, आप कृपया सी साइड बे भी जा सकते हैं, connect.torrentpower.com, उसके उपर भी सारी जानकारी available है, बिल भरा जा सकता है, आपका बिल आप डाउनलोड कर सकते हैं, complaint डाल सकते हैं, हमारा mobile app भी है, torrent connect, आप उसको use करके भी सारी चीजे कर सकते हैं, तो कृपया करके आप please, ये किसी third party को, अपने बिल related या torrent power related मसलों के लिए अप्रोच ना करें, ये काफी सारे लोग ठग हैं, जो लोगों की ठगी कर रहे हैं, torrent power के नाम से. MSCB के time का जो bill बगाया था, तो वो भी आप उसूर करेंगी या उसमें कुछ गया हैंगी? देखे, MSCB के time का bill, अगर किसी का बाकी है, कोई billing dispute है, और उनको उसमें कोई दिक्कत है, तो मैं request करूँगा कि customer आए, हमारे customer care में application करें, हमारे officers से बात करें, उसमें क्या review करने के पाथ billing correction अगर required है, तो हो जाएगा, अगर नहीं है, तो उसमें क्या customer के लिए हम support करने के लिए उसको installment करके दे सकते हैं, या part payment करके दे सकते हैं, वो center से उनको बताया जाएगा, जी सियासी पार्टी के MRC ने authority complaint इसको देखिया तो? जहां तक मैं समझता हूँ, electricity related complaint, MRC या consumer forum के दाइरे में नहीं आती है, कुछ लोग अपने तरीके से हो अला करते हैं, कि application किया, complaint की, मैं उनके बारे में कुछ नहीं बोलूँगा, लेकिन मेरा एक ही यह है कि आज तक अगर कहीं पे complaint हुई है, या कहीं पे किसी ने कुछ application कि या है, तो torrent के against, ऐसा कोई order आया नहीं है, या torrent कुछ गलत काम करी, ऐसा कहीं पे भी नहीं आया है, in fact आप जानते हैं कि हम भीवंडी में भी franchisee के बतौर 2007 से काम कर रहे हैं, भीवंडी में भी काफी सारे joint audit हुए, MACD CL की तरफ से survey हुए, और past में कभी भी, कहीं भी टॉन तर्म पावर कुछ गलत काम कर रहा है, ऐसा नहीं पाया गया है, या ऐसा कोई order नहीं निकला है, अचा अब्जेक्शन लेकर जो इस तरह गता में आ रहे है, कि तो ताइटीग मीटर लगाने पर अब्जेक्शन लेकर देखिए, पहले तो ये समझना बहुत जरूरी है, कि जो मीटर लगा रहा है, कुच का मीटर नहीं लगा रहा है, तो आरंटिगर को मीटर नहीं करता है, तो न पावर जो मीटर लगा रहा है, ये MECDCL के guidelines के हिसाब से, MECDCL के approved vendors के meters है, जो पूरे इंडिया में मश्वूर vendors है, इनका लगाने के पहले testing होता है, customer जो मीटर पुर ज़रूरी है कि Central Electricity Regulatory Commission CERC जो है इनके guidelines के इसाब से समय समय पर power utility ने advanced meter नए meter जिसमें सारी facility हो लगाना ज़रूरी है और उसका हर utility को हर power company को authority भी है in fact आज का ही आपने अगर times of India पढ़ा होगा MSC DCL की तरफ से article छपा है कि वो smart meter लगाने वाले है MSC DCL के तरफ से पुराने meter बदल के smart meter सब जगा लगाये जाने वाले हैं तो उसी तरीके से जब जब ज़रूरी हो अगर meter पुराने हो गए हैं खराब हो गए हैं तो power utility को right होता है कि वो meter को upgrade करें और सही दुरूस्ट advanced technology के meter लगाएं दूसरा आपके जरिये से में यह भी कहना चाहूंगा कि अगर customer किसी वज़र से torrent power द्वारा लगाए गए meter नहीं लगाना चाहता है तो वो खुद का meter भी लगा सकता है आपको customer care approach करना है वहाँ पर application देना है कि हम हमारा meter लगाना चाहते हैं वहाँ से आपको process समझाया जाएगा कि आपको क्या करना है और कौन से vendors के meter आप लगा सकते हैं विलासरा और देश्मू की योजना अभय योजना जो थी यह 31 डिसंबर तक थी इसके लिए हमने काफी सारा public awareness किया advertisement किया इसके पावजूद मैं यह नहीं कहूंगा कि response नहीं आया बड़ जैसा चाहिए था वैसा response नहीं आया मुमरा में लगबख लाख एक लाख के उपर ऐसे customers है जिनका PD बकाया बाकी है और यह scheme में शिलकलवा मुमरा में से लगबख बाइस सो लोगों उनने ही इस scheme का फाइदा उठाया है एक लाख से अधिक लोगों का शिलकलवा मुमरा में जो बाकी है उनमें से सिर्फ 22 लोग यह scheme का फाइदा उठाये है मेरी लोगों से गुजारेश है कि अभी scheme तो खतम हो गई है लेकिन आपका अगर PD पकाया है आप प्लीज हमारे customer care आए उसको क्लियर करें और regular power supply यूज करें irregular power supply, unauthorized power supply गैर कानूनी बिजली का वापर ना करें उससे चूरी माना जाता है उसमें vigilance का case आपके उपर हो सकता है electricity act section 135 के तहें तो please आप गैर कानूनी बिजली का इस्तिनमाल न करें आपका अगर bill बकाया है आपका amount जमा हो गया है जिसको आप clear करना चाहते है आप torrent power customer care approach करें उसमें आपको कैसे support किया जा सकता है आपको installment दिये जा सकते है या आपके लिए part payment हो सकता है क्या हो सकता है ये customer care से आपको बिल्कुल guide किया जाएगा एक बात यह दिन जो हाथसा हुआ था torrent करम चाहने की बहुत ही तो किस तरीके से torrent power करम चाहने हुआ जो safety provide करती है देखिए कैसा है कि वो बहुत unfortunate incident था कि accident हुआ और किसी के जान गई लेकिन उसमें उन्होंने safety के जो gloves होते हैं वो नहीं पहने थे वो contract पहले तो वो torrent power के employee नहीं थे किसी contractor team के कोई member थे मीटर का का काम कर रहे थे और हाथसा हो गया और उनकी जान चली गई हम जानते हैं कि बहुत ही unfortunate event था वो बट एक चीज़ बहुत जरूरी है समझना कि electricity का काम करते हैं safety ओजार जो होते हैं safety equipment जो होते हैं यह बहुत जरूरी होता है पहनना जैसे ग्लाउज है आपका helmet है आपके बाकी के shoes है या jacket है उन्होंने safety के जो ग्लाउज होते हैं वो नहीं पहनने थे और उस वज़े से वह हाथसा हो गया लेकिन process के हिसाब से company ने उसमें जो भी है वो उसको support करने के लिए काम किया नहीं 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 वहां पर हमारा engineer भी मौजू झाल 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 झाल